26 ग्याराथ हमले के बाद अगर आपको लगता है कि मुंबई के सुरक्षा प्रबंध पुखता हो गए है तो मुंबई लाइव की यह रिपोर्ट आपको गलट ठहरा देगी मुंबई लाइव ने मुंबई के कुछ खास जगह पर बैग रखकर वहां की सुरक्षा की जांच करनी चाही 26 ग्यारा के आतंक की हमले की कुरूरता और खौफ आम मुंबई कर के मन में अभी भी ताजा है इस वक्त मुंबई लाइव की टीम मुंबई के ऐसी जगह पर है जो रिहाईशी रखाभी है जिस इलाके से शिवसेन अभवन, शिवाजी मंदिर और यश्वर नाट्य मंदिर बिल्कुल समान दूरी पर है इस इलाके में सिस्टी टीव कैमेरे भी लगे हुगए है जानने की कोशिश करते है सुरक्षा कितनी चुस्त और दूरुस्त है इसके अलावा मुंबई के और भी कई जगह उपर मुंबई लाइव की टीम ने बैग रख कर जाच की बांद्रा स्टेशन पर रखी बैग करीब आधे घंटे तक किसी ने देखी तक नहीं तकरीबन 40 मिनिट तक पड़े बैग पर किसी की नजर भी नहीं गई कलेक्टर ओफिस जैसी एहम जगह पे सुरक्षा जांच करने की कोई भी यंत्रना मौजूद नहीं थी जिसके चलते हमारे रिपोर्टर दूसरे फ्लोर तक जाने के बाद भी कोई सुरक्षा जांच नहीं हुई जादर प्राजा जैसे भीडभाड वाले इलाके में ये बैग किसने रखा ये जानने की किसी ने कोशिश भी नहीं की आईए अब आपको दिखाता है कुछ ऐसा जिसे देखकर आपको थोड़ा सुकून मिलेगा जमीन पर बैग रखकर रिपोर्टर निकल जाता है ठीक 15 मिनट बाद दो लोग आते हैं और लकड़ी से बैग को उलटते पलटते हैं और कंट्रोल रूम को फोन करते हैं मुंबई लाइव की इस रिपोर्ट का मकसद आग को डराना कता ही नहीं था हम बस जानना चाहते थे कि 8 साल के बाद हम और प्रशासन सुरक्षा को लेकर कितने जागरूप है मुंबई लाइव की आप से अपील है कि आपके आसपास क्या चल रहा है उस पर जरूर गौर करें संदेह असपत लगने पर ततकाल कंट्रोल रूम को कॉल करें मुंबई लाइव